चलिए देखते हैं आज के current affairs फर्स्ट और सेकंड दिसंबर के एक साथ रहेंगे, तो हमारे साथ बने रहिएगा। मैं नेहा निषाद एक बार फिर से आपका स्वागत करती हूँ ENGINEER'S STUDY CIRCLE में। भारत में मातृ मृत्यु अनुपात घटकर प्रति एक लाख जीवित जन्मों पर कितना हो गया है? तो वो 90% हो गया है। पहले कितना था? 97 हो गया है, पहले 130 था। संघ लोक सेवा आयोग यूपीएससी का सदस्य नियुक्त किया गया है, तो किसे नियुक्त किया गया है? प्रीति सूदन को नियुक्त किया गया है। किस देश के ग्रेट बैरियर रीफ को विश्व धरोहर के रूप में सूचीबद्ध किया जाएगा? तो किस देश को किया जाएगा? ऑस्ट्रेलिया को किया जाएगा। मरियम वेबस्टर ने किसे 2022 के लिए वर्ड ऑफ द ईयर घोषित किया है? तो किस वर्ड को वर्ड ऑफ द ईयर घोषित किया है मरियम वेबस्टर ने? तो गैस लाइटिंग को किया है। किसको किया है इन्होंने? गैस लाइटिंग को किया है। अब गैस लाइटिंग का मीनिंग क्या है? तो किसी के साथ भी वैज्ञानिक, यानी कि आप उसको साइकोलॉजी के उस पे बिहाफ पे क्या कर सकते हैं, या उसके वैज्ञानिक स्तर पर उसके साथ खेल सकते हैं, या मतलब उससे बातचीत करना उस तरीके से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश की फिल्म नारगेसी ने IFFI international film festival of India में ICFT international council of film television and audio visual communication UNESCO Gandhi पदक जीता है? तो किस देश ने जीता है? ईरान ने जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अग्निकुल कॉसमास ने भारत का पहला निजी लैंड पैड कहाँ स्थापित किया है? तो उन्होंने कहाँ पे किया है? श्रीहरिकोटा में किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसे आईएनटीयूसी कर्नाटक का नया अध्यक्ष नियुक्त किया गया है? तो लक्ष्मी वेंकटेश को क्या किया गया है? आईएनटीयूसी कर्नाटक का नया अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। और राष्ट्रीय पेंशन प्रणाली ट्रस्ट के अध्यक्ष के रूप में सूरज भान को नियुक्त किया गया है। ओएनजीसी के अगले प्रमुख के रूप में अरुण कुमार सिंह को नियुक्त किया गया है। और नीति आयोग के पूर्णकालिक सदस्य के रूप में अरविंद विरमानी को नियुक्त किया गया है। आगे देखते हैं, राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय लूसोफोन महोत्सव कहाँ आयोजित किया जाएगा? तो अंतर्राष्ट्रीय लूसोफोन महोत्सव ये गोवा में आयोजित किया जाएगा। किस राज्य के मंत्रिमंडल ने मानसिक स्वास्थ्य और सामाजिक देखभाल नीति को मंजूरी दी है? तो किस राज्य के मंत्रिमंडल ने? मेघालय के राज्य के मंत्रिमंडल ने क्या किया है? मानसिक स्वास्थ्य और सामाजिक देखभाल नीति को मंजूरी दी है। किसे para sport person of year का पुरस्कार मिला है?
अवनी खेरा को para sports person of the year पुरस्कार दिया गया है। सेबी ने किसे बीएसई का नया एमडी और सीईओ घोषित किया है? तो किसको किया है? सुंदरमण राममूर्ति को किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वे हार्निवल फेस्टिवल की मेजबानी कौन करेगा? ठीक है, जो तेईसवें हार्निवल फेस्टिवल की मेजबानी वो कौन करेगा? नागालैंड। और नागालैंड की कैपिटल क्या है? कोहिमा। किसने ग्लोबल टेक्नोलॉजी अमित के सातवें संस्करण को संबोधित किया है? तो एस जयशंकर ने को किया गया है। तो विदेश मंत्री कौन है? जो फॉरेन मिनिस्टर एस जयशंकर हैं, तो इन्हें ही ग्लोबल टेक्नोलॉजी अमित के सातवें संस्करण को संबोधित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत ने किस देश को सवा मिलियन अमेरिकी डॉलर का वित्तीय स्थान प्रदान की है? तो किसे किया है? मालदीव को किया। आगे देखते हैं, किस राज्य सरकार ने प्रसून जोशी को अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है? तो उत्तराखंड राज्य सरकार ने क्या किया है? हाँ, प्रसून जोशी को अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है। अब आगे देखेंगे, अब उत्तराखंड ने ही अभी 9 नवंबर को अपना क्या मनाया था? स्थापना दिवस मनाया था। और उत्तराखंड हाई कोर्ट को नैनीताल से हल्द्वानी शिफ्ट किया गया है। आगे देखते हैं, यस बैंक ने जेसी फ्लावर ए आर सी में कितने प्रतिशत हिस्सेदारी का अधिग्रहण किया है? तो 9.9% का किया है। अब ये आपका ए आर सी क्या है? तो ये एसेट रिकंस्ट्रक्शन एजेंसी है। और यस बैंक की बात करें तो यस बैंक की स्थापना दिवस कब था, इसको कब फॉर्मेशन किया गया? 2004 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? मुंबई में। और इसके जो चेयरपर्सन है वो कौन है? सुनील मेहता है। आगे देखेंगे, देश के किस देश के चार सैनिकों ने नंदा देवी की पर चढ़ाई की है? तो ये अमेरिका के जो चार सैनिक हैं इन्होंने नंदा देवी पर क्या किया है? चढ़ाई की है। ये युद्ध अभ्यास के समय इन्होंने किया है। अमेरिका ने भारत को करेंसी मॉनिटरिंग लिस्ट से हटा दिया गया है, देश को हटा दिया गया है इंडिया को। एंड अरुणा मिलर ने अमेरिकी राज्य मैरीलैंड के उपराज्यपाल का पद संभाला है। आगे देखेंगे, ग्लोबल प्राइम सिटी इंडेक्स में मुंबई कौन से स्थान पर रहा है? तो वो बाईसवें नंबर पर रहा है। राज्य के मुख्यमंत्री ने S I P C O T प्रौद्योगिकी पार्क का उद्घाटन कहाँ किया है? तो तमिलनाडु में किया है। अब तमिलनाडु में किया है तो तमिलनाडु की कैपिटल चेन्नई है, वहाँ के चीफ मिनिस्टर एम के स्टालिन है और जो गवर्नर है वो आर एन रवि है। जो तमिलनाडु के वन विभाग ने भारत का पहला एलिफेंट डेथ ऑडिट फ्रेमवर्क पेश किया है और तमिलनाडु सरकार ने गिद्धों के संरक्षण के लिए पैनल का गठन भी किया है। आगे देखेंगे, the emissary of peace award से किसे सम्मानित किया गया है? तो श्री श्री रविशंकर है, ये एक आध्यात्मिक गुरु है, तो इन्हों क्या किया गया है? पीस ऑफ अवार्ड से सम्मानित किया गया है। ICG Indian coast guard advance light helicopter M K third कहाँ कमीशन किया जाएगा? चेन्नई में किया जाएगा। और चेन्नई किसकी कैपिटल है? तमिलनाडु की। आगे देखते हैं किस राज्य के मुख्यमंत्री ने एमलॉन एनीमिया मुक्त अभियान शुरू किया है? तो किस देश ने, किस राज्य के मुख्यमंत्री ने किया है? उड़ीसा राज्य के किया है। अब उड़ीसा ने किया है तो उड़ीसा की कैपिटल क्या है? भुवनेश्वर है। और उड़ीसा सरकार ने राज्य को तेईस, दो हज़ार तेईस तक स्लम मुक्त बनाने की क्या की है? घोषणा की है। और उड़ीसा के मुख्यमंत्री ने मुख्यमंत्री शिक्षा पुरस्कार योजना की शुरुआत भी की है। आगे देखेंगे किसने हिमालय को खाद्य पशु के रूप में मान्यता दी है? तो एफ एस एस ए आई यानी कि food safety and standard authority of India ने क्या किया है, है आ, हिमालय के खाद्य पशु याक को क्या किया है? मान्यता दी है। तो यहाँ पे आप इसको याक लिख लीजिए। किसने राजस्व सचिव के सचिव के रूप में कार्यभार संभाला है? तो संजय मल्होत्रा ने राज्य सचिव के रूप में कार्यभार संभाला है। सुदर्शन प्रहार अभ्यास कहाँ आयोजित किया गया है? तो यह राजस्थान में किया गया। अब राजस्थान में किया गया तो राजस्थान की capital Jaipur, chief minister Ashok Gehlot और गवर्नर कौन है? कलराज मिश्र हैं। आई होप आपको ये सेशन समझ में आया है। अगर आपको पसंद आता है तो please don't forget to like, share and subscribe. Thanks for watching and have a good day.